मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में Hemant Soren की गिरफ्तारी होने के एक दिन बाद, यानी आज, तमाम विपक्षी नेताओं ने भाजपा पर गंभीर आरोप लगाए हैं। विपक्षी दलों ने कहा कि भाजपा सरकार ईडी जैसी एजेंसियों के जरिए आवाज दबाने की कोशिश कर रही है। वहीं भाजपा नेताओं ने आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि कानून के मुताबिक आरोपियों की गिरफ्तारी हो रही है। दूसरी ओर झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren की गिरफ्तारी के खिलाफ राज्य के सभी आदिवासी नेता एकजुट हो गए हैं। कई आदिवासी संगठनों ने विरोध प्रदर्शन करते हुए आज राज्य बंद करने का आह्वान किया। राज्य में इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर सभी जिला मुख्यालयों और कस्बों में बसें, स्कूल, कॉलेज और बाजारों को बंद रखा गया। बता दें कि Hemant Soren को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद धन शोधन के एक मामले में बुधवार रात गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं राज्य के परिवहन मंत्री champai soren का नाम मुख्यमंत्री के रूप में प्रस्तावित किया गया। ईडी ने कथित भूमि धोखाधड़ी मामले से जुड़े धन शोधन के आरोपों को लेकर सात घंटे से ज्यादा की पूछताछ के बाद बुधवार को Hemant Soren को गिरफ्तार कर लिया था। सोरेन की गिरफ्तारी से आदिवासी समूह में काफी गुस्सा है। यही वजह है कि सोरेन की गिरफ्तारी के खिलाफ झारखंड आज बंद बुलाया गया।
ईडी के ईडी को रिमांड के लिए 10 दिन को प्रे किया गया था, बट रिमांड पे अभी कोई भी ऑर्डर नहीं आया है।
ईडी के रिमांड में नहीं किया।
जो है अभी ईडी के रिमांड के लिए ऑर्डर रिजर्व रखा गया है। अभी इनको जुडिशल रिमांड में भेजा गया है, फर्दर कोई ऑर्डर नहीं आया।
अभी एक दिन के लिए जुडिशियल रिमांड में भेजा गया है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आएगा उसके बाद देखा जाएगा।
आज भर के लिए, एक दिन के लिए जुडिशल रिमांड में भेजा गया, जुडिशल रिमांड में भेजा गया है। यस, तो बहस हुई है, ऑर्डर कल पास होगा। यस, कल पास होगा ऑर्डर। यस, रुपेश कुमार 10 दिनों के लिए रिमांड मांगा गया था, बट उस पर कोई ऑर्डर आया है। अभी जुडिशल रिमांड में भेजा गया। नहीं, होटवार में नहीं जाएंगे अभी, नहीं।
होटवार में नहीं जाएगा, कैंप जेल में जाएगा।
ये, ये अभी आईएएस कोठी है जहां इनको रखा गया था कल, अभी वहीं रहेंगे। यस।
बहरहाल आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें Vimarsh News।